सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। जी हाँ दीदी, आप सभी का बहुत सारा प्यार हमें मिल रहा है, इसके लिए आप सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। ग्राम संगठन के पदाधिकारियों को मिलेगा छः लाख। जी हाँ दीदी, यह सौ प्रतिशत सही है। छः लाख की गाड़ी आजीविका एक्सप्रेस दी जा रही है। तो दीदी पूरा डिटेल में जानने के लिए आप मेरे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, आप थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि आपको ठीक से समझ में नहीं आएगा। तो आप सभी से निवेदन है कि अंत तक वीडियो देखें और समझें किस प्रकार से आप लोग आजीविका एक्सप्रेस पा सकती हैं। जी हाँ, तो चलिए दीदी, ज़्यादा नहीं बात करूँगी, मेन टॉपिक की तरफ आती हूँ। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना। जी हाँ, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना क्या है इस वीडियो में? जी हाँ, ये जानते हैं क्या है इस वीडियो में। ग्रामीण इलाकों में रोजगार के लिए आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना के लाभ, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना आवेदन। जी हाँ, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना क्या है? मेरी दीदियों, आप सभी को खुशी का समय आ गया है। जी हाँ, आप सभी के खुशी का समय आ गया है क्योंकि श्री राम कृपाल यादव जी ने, जो कि ग्रामीण विकास मंत्री हैं, उन्होंने आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना का उद्घाटन किया है। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना का मुख्य उद्देश्य सार्वजनिक परिवहन सेवाओं की सुविधा प्रदान करना है। इसका मुख्य उद्देश्य पिछड़े ग्रामीण क्षेत्रों में स्वयं सहायता समूहों के सदस्यों को आजीविका का एक स्रोत प्रदान करना है। देश के सत्रह राज्यों के 5209 गांवों में उन्यासी हजार आठ सौ चौदह उद्यम स्थापित करने की परियोजनाओं का मंजूरी दी है। जी हाँ, परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। सरकार देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को दिल्ली और चंडीगढ़ को छोड़कर में D A Y N R L M लागू कर रही है। ग्रामीण इलाकों में रोजगार के लिए आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना चलाई जा रही है।
दीदी जी, आप सभी सोच रहे होंगी आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, हम सबको इसके क्या लाभ होंगे तथा हम इस योजना का लाभ किस प्रकार से ले सकेंगे। दीदी, यह आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना सभी गरीब और अमीर व्यक्तियों के लिए है, जो भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं, लेना चाहती हैं, इस योजना का लाभ लेना चाहती हैं, वह इस वीडियो को ध्यान से देखें और इसके बारे में संपूर्ण जानकारी डिटेल में बताएंगी। जी हाँ, हम बताएंगे ताकि आप सभी आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना का लाभ ले सकें। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस इस योजना में संस्थानों के बैंक जुड़वा पर ध्यान केंद्रित किया गया है ताकि उनकी आय का पता चल सके। प्रारंभ से ही महिला स्वयं सहायता समूह और उनके महासंघों के लिए जुटाया गया संचय बैंक क्रेडिट एक दशमलव उन्नीस लाख करोड़ रुपए है। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना का मुख्य उद्देश्य स्वयं सहायता समूहों के सदस्यों को आजीविका प्रदान करवाना है। इसके तहत पिछड़े ग्रामीण क्षेत्रों में सार्वजनिक परिवहन सेवाओं परिचालित करने की सुविधा प्रदान करना है। इससे ई रिक्शा तीन और चार व्हीलर मोटर परिवहन को सुरक्षित और सस्ती सामुदायिक निगरानी वाले ग्रामीण परिवहन सुविधाएं उपलब्ध होंगी ताकि दूर दराज के गांव को बाजार, शिक्षा और स्वास्थ्य जैसी मुख्य सेवाओं और सुविधाओं से जोड़ा जा सके। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना के लाभ। दीदी, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना के बहुत से लाभ हैं जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। कृपया अंत तक वीडियो देखें। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना के तहत सहायता, जी हाँ, स्वयं सहायता समूहों को सहायता प्रदान की जाएगी। इस योजना के द्वारा पिछड़ा क्षेत्र का आर्थिक विकास होगा। इस योजना का मुख्य उद्देश्य बाजार, शिक्षा और स्वास्थ्य सहित प्रमुख सेवाओं और सुविधाओं के साथ दूर दराज के गांवों को एक दूसरे के साथ जोड़ा जाएगा। ई रिक्शा थ्री और फोर व्हीलर मोटर परिवहन नो जैसी एक सुरक्षित, सस्ती और सामुदायिक निगरानी सहित ग्रामीण परिवहन सेवाएं प्रदान की जाएंगी। सामुदायिक आधार संगठन सीबीओ अपने स्वयं के कोष से सहायता समूह के सदस्यों को वाहन खरीदने के लिए ब्याज रहित ऋण प्रदान करेगा। कुल राशि के अलावा लगभग एक हज़ार अट्ठासी करोड़ रुपए को लगभग उन्यासी दशमलव आठ लाख एसएचजी को रिवॉल्विंग फंड के रूप में स्वीकृत किया गया है। इस कार्यक्रम में ग्रामीण क्षेत्रों में महिला किसानों के लिए कृषि और गैर कृषि आधारित आजीविका को बढ़ावा देने के लिए समर्पित घटक सहित महिला सशक्तिकरण होगा। देश के सत्रह राज्यों के 5209 गाँवों में उन्यासी हजार आठ सौ चौदह उद्यम स्थापित करने की परियोजना को मंजूरी दी गई है। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना आवेदन, इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए इस इस वीडियो को देखते रहें। दीदी, आपको आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना किस प्रकार की लगी? यदि आप इसके संबंधित कोई प्रश्न पूछना चाहती हैं तो मेरे कमेंट कर पूछ सकती हैं। हमें आपके प्रश्नों का इंतजार रहेगा और हम आपके प्रश्नों का जवाब देंगे। जी दीदी, और एक बात दीदी ध्यान दें, ये जब भी आजीविका एक्सप्रेस दिया जा रहा है तो ग्राम संगठन में दिया जा रहा है। जी हाँ, ग्राम संगठन के पदाधिकारियों को अधिकतर दीदी यही पूछती हैं कि हम लोग पदाधिकारी बना दिए गए लेकिन हम लोग को कोई वेतन मिलेगा या नहीं, या कोई मानदेय मिलेगा या नहीं। तो हर दीदियों का समस्या है मानदेय, क्योंकि अपना घर छोड़ के समय देती हैं दीदियाँ, तो उनके लिए कुछ खास खास योजनाएँ रखी गई हैं। अधिकतर जो योजनाएँ आ रही हैं वो ग्राम संगठन में पहले आती हैं तो उसके पदाधिकारियों को मिलता है। उसके बाद समूह में जब आते हैं तो समूह में जो पदाधिकारियाँ रहती हैं उन योजनाओं का उन्हें लाभ मिलता है। तो इसके लिए मैं आप सभी से निवेदन करती हूँ कि आप समूह में भी पदाधिकारियों को चेंज करते रहिए दो साल पे, और ग्राम संगठन में भी पदाधिकारियाँ जो होती हैं उनको हर दो साल पे चेंज किया कीजिए। अगर नहीं करेंगी तो जो दीदियाँ रहेंगी वही लाभ लेंगी, क्योंकि पदाधिकारियों को ही अक्सर इसी सदस्य को हैं तो उनको ही हर चीज़ का लाभ मिलता जाएगा। तो आप सब भी आगे बढ़िए, पहले समूह में आप लोग चेंज करिए अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष को दो साल के बाद, फिर वही दीदियाँ ग्राम संगठन में जाके इसी सदस्य हो जाती हैं। तो इस तरह क्या है कि हर महिला को एक बार मौका ज़रूर मिलेगा। तो आप लोग को ही करना है, हमें बस बताना है कि आप लोग को करना कैसे है। तो आप लोग ही स्वयं सहायता समूह में जो पदाधिकारियाँ हैं, दो साल में उसको चेंज कीजिए, फिर वो ग्राम संगठन में जाएँगी तो उनको भी किसी काम के लिए मौका मिलेगा। तो पहुँचना इसी तरह है। पहले आप सदस्य, फिर उसके बाद आप भी एक बार पदाधिकारी बनिए, कुछ जिम्मेदारियाँ उठाइए, आपकी जिम्मेदारियाँ की क्षमता देखा जाएगा। फिर आप ग्राम संगठन में जाने लगेंगे तो ग्राम संगठन में भी आप इसी पदाधिकारियाँ हो जाएँगी तो आपका भी कुछ कर्तव्य बनेगा तो जो भी सरकारी योजना रहा है तो आपको भी फ़ायदा मिलेगा। तो आज के वीडियो में दीदी इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। इस बात का विशेष ध्यान दें दीदी कि पदाधिकारियों को मानदेय नहीं मिलता है, वेतन नहीं मिलता, लेकिन योजनाओं का लाभ सबसे पहले ही मिल जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही दीदी, धन्यवाद।